जैसा कि दोस्तों आप जानते ही होंगे कि व्हाट्सएप ने अपनी टर्म्स एंड कंडीशन में कुछ चेंज किया है, जो कि दोस्तों काफ़ी सारे व्हाट्सएप यूज़र को पसंद नहीं आया है, जिसके कारण दोस्तों वह व्हाट्सएप को छोड़ना चाहते हैं और व्हाट्सएप की जगह पर किसी ऐसे ऐप का यूज़ करना चाहते हैं जो कि व्हाट्सएप की तरह ही काम करे, लेकिन व्हाट्सएप से सेफ रहे, यानी उसमें हमारा पर्सनल डाटा बिल्कुल सेफ रहे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस Video के अंत तक, क्योंकि आज की इस Video में मैं आपको एक ऐसे ही ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिसका यूज आप व्हाट्सएप की जगह पर कर सकते हैं और जिसमें आपका पर्सनल डाटा बिल्कुल सेफ रहेगा। Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप व्हाट्सएप की जगह पर Signal app का यूज़ कर सकते हैं। यह भी बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह ही काम करता है और जिसमें हमारा पर्सनल डाटा बिल्कुल सेफ रहता है। वैसे दोस्तों पर्सनल डाटा व्हाट्सएप में भी सेफ रहेगा, ऐसा दोस्तों व्हाट्सएप ने अपनी टर्म्स एंड कंडीशन में कहा है। लेकिन दोस्तों कुछ बंदे व्हाट्सएप का यूज़ करना ही नहीं चाहते हैं व्हाट्सएप की नई टर्म्स एंड कंडीशन को देखते हुए। तो दोस्तों आप Signal app का यूज़ कर सकते हैं। इसके बारे में दोस्तों अधिक जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई Video अपलोड हो तो उस Video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर न करते हुए जानते हैं Signal app के बारे में। तो चलिए दोस्तों जानते हैं Signal app के बारे में कि हम इसका किस तरह से यूज कर सकते हैं और किस तरह से अपना अकाउंट इसमें बना सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर। वैसे दोस्तों इस ऐप का लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप Video के डिस्क्रिप्शन में जाकर उस लिंक पर क्लिक करके अपने मोबाइल में इस ऐप को डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने इस तरह का ये देखिए, यहाँ पर इस तरह का ये ऐप होगा। तो दोस्तों इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। और यहाँ पर दोस्तों टर्म्स एंड प्राइवेसी पॉलिसी आपको मिल जाती है। यदि आप इसकी टर्म्स एंड प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसकी टर्म्स एंड प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ सकते हैं। और नहीं पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आपको सिंपली कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर अलाउ करना है, फिर से अलाउ करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आपको अपना इसमें नंबर डाल देना है और यहाँ पर वह नंबर आपको डालना है जिस नंबर से आप अपना Signal अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना नंबर डाल देता हूँ।
दोस्तों नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर इतना करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। वैसे तो दोस्तों यह अपने आप ही एक्सेस कर लेगा। यदि अपने आप यह ओटीपी को एक्सेस नहीं करता है तो दोस्तों आपको यहाँ पर मैसेज आ जाएगा। मैसेज में आप ओटीपी को देखकर यहाँ पर डाल सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर ओटीपी डालकर आप वेरीफाई होंगे तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह का पेज आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आपको अपना नाम डाल देना है। जैसे ही दोस्तों मैं अपना नाम डाल देता हूँ, यहाँ पर अपना लास्ट नेम डाल देना है। ये देखिए दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर अपना लास्ट नेम डाल देता हूँ। दोस्तों नाम डालने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एक पिन बनाना है, जो भी आप पिन यहाँ पर बनाना चाहते हैं। जैसे दोस्तों मैं अपना पिन यहाँ पर चार अंकों का बना देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर पिन बनाने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से अपना पिन डाल देना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप दोबारा इसमें पिन डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट इसमें बन जाएगा। अब दोस्तों यदि आप इसमें अपना नया ग्रुप बनाना चाहते हैं, जैसे व्हाट्सएप पर न्यू ग्रुप बनाते हैं, तो दोस्तों आप नीचे न्यू ग्रुप पर क्लिक करके अपना इसमें ग्रुप बना सकते हैं। यदि आप किसी फ्रेंड को इनवाइट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर इनवाइट फ्रेंड्स का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप किसी को भी इनवाइट कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि आपके जितने भी फ्रेंड हैं, आपके जो कॉन्टैक्ट में हैं, वो उनमें से कौन-कौन Signal app का यूज़ कर रहा है, जिसे आप मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको ये देखिए यहाँ पर एक एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वे सारे नंबर आ जाएंगे जो कि Signal app का यूज कर रहे हैं। यानी आपके जितने भी कॉन्टैक्ट में बंदे हैं, आपके फ्रेंड हैं, आपके पास जिनका भी नंबर है, उनमें से कौन-कौन Signal app का यूज कर रहा है वे सब यहाँ पर आ जाएंगे। तो दोस्तों आप उन्हें यहाँ पर सर्च करके मैसेज कर सकते हैं Signal app पर। अब दोस्तों यदि आप अपनी इसमें डीपी लगाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर डीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आ जाएगा आपके सामने, जिसमें दोस्तों आपको फिर से अपने यहाँ पर डीपी पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे दो ऑप्शन आ जाएंगे, टेक फोटो, यानी दोस्तों यदि आप अभी अपना फोटो लेकर यहाँ पर लगाना चाहते हैं तो टेक फोटो पर क्लिक करना है, और दूसरा है चूज फ्रॉम गैलरी, यदि आपने पहले से ही अपना कोई फोटो खींच कर रखा हुआ है तो यहाँ पर क्लिक करके आपने अलाउ पर क्लिक करना है और यहाँ से अपना कोई भी फोटो सेलेक्ट कर लेना है। फोटो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है इसे और यहाँ पर ऊपर सही के निशान पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे और सेव पर क्लिक करेंगे तो आपकी डीपी यहाँ पर लग जाएगी। अब दोस्तों यदि आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जिसमें दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है। यदि आप सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं तो इस तरह के पेज पर आप आ जाएंगे, यानी अपनी प्रोफाइल पर आ जाएंगे। यदि आप अपनी प्रोफाइल के नेम को चेंज करना चाहते हैं, डीपी को चेंज कर करना चाहते हैं तो आप यहां से कर सकते हैं। दोस्तों नीचे आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं जिनके बारे में यदि आप डिटेल से जानना चाहते हैं तो दोस्तों मुझे कमेंट करें, मैं इन सारे ऑप्शन पर डिटेल से एक Video बना दूंगा। तो दोस्तों यह Video यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह Video पसंद आई होगी। दोस्तों Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह Video कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।